कैसा रहेगा आपके पास कोई इमेज है और आप इस वाले एआई टूल से, उस इमेज से एक सिमिलर एआई इमेज बना पाओ। और वो भी एक तरह की इमेज नहीं, आप अलग अलग डिफरेंट टाइप की इमेज बना सकते हो सिर्फ़ एक इमेज से। मतलब आप उसी इमेज से सिनेमेटिक इमेज बना पाओगे, एनीमे इमेज भी बना पाओगे, इलिस्ट्रेशन आर्ट इमेज भी बना पाओगे। मतलब जैसी इमेज चाहते हो वैसी इमेज आपके सामने आ जाएगी। इवन आप खुद की इमेज से भी एक सिमिलर एआई इमेज बना पाओगे। अब कई बार हम अपनी यूट्यूब वीडियो के लिए इंटरनेट पर जब हम कोई भी इमेज को सर्च करने जाते हैं तो पहली बात तो वो इमेज हमें मिल नहीं पाती है और जो मिलती है ना, वो पेड होती है या फिर उसके अंदर वाटर मार्क रहता है। तो ऐसी कंडीशन में भी आप इस वाले एआई टूल का यूज़ कर सकते हो। अब मेन बात आती है कि एक इमेज से दूसरी एआई इमेज कैसे बनानी है तो वो तो मैं स्टेप बाय स्टेप सिखाऊँगा ही। एंड एपिसोड के लास्ट में मैं ये भी सिखाऊँगा कि उन इमेजेस को अपनी यूट्यूब वीडियो के अंदर कैसे करके यूज़ करना है। और एपिसोड के लास्ट में मैं आपको एक फाइनल वीडियो भी दिखाऊँगा जो उन इमेजेस से बन के रेडी हुआ होगा। तो उस वीडियो को देखने के लिए एटलीस्ट एंड तक बने रहना। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के स्पेशल एपिसोड में। आप देख रहे हो एआई फॉर यूट्यूब। सबसे पहले आपकी जो भी यूट्यूब वीडियो है ना, उसके हिसाब से कोई भी इमेज को डाउनलोड कर लो। जैसे मैं यहाँ पर आ चुका हूँ तो मैंने इस वाले इमेज को जब डाउनलोड करने की कोशिश की तो ये तो आप जानते ही आई स्टॉक पे अगर आप कोई भी इमेज डाउनलोड करने जाओगे तो वो पैसा मांगेगी। तो फ़िलहाल मैंने इसको यहाँ पर वाटर मार्क के साथ डाउनलोड कर लिया है और अपनी वीडियो में जिस जिस तरीके की इमेज मुझे ज़रूरत पड़ने वाली थी, उन सबको मैंने इसी तरीके से डाउनलोड करके रख लिया है। इसके बाद आपको प्ले स्टोर पर जाना है एंड वहाँ से आपको डाउनलोड करना है Bing chat chat GPT four. इसको इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लो तो आपको प्रोफ़ाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्रिएट वन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अपनी जीमेल को फिल करके अपना नाम, डेट ऑफ़ बर्थ, बाकी डिटेल फिल कर दो और उसके बाद नेक्स्ट पे आप जैसे ही क्लिक करोगे ना तो कैप्चा फिल करने के बाद आपके जीमेल पर एक कोड जाएगा, आप उस कोड को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करके अपने जीमेल से लॉग इन हो जाना। फिर इसके बाद आपको को पायलट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और कैमरे वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद उस इमेज को यहाँ पर इंपोर्ट कर देना है। अब यहाँ पर एक प्रॉम्प्ट देनी है, create cinematic similar type image like this image. आप सिनेमैटिक की जगह रियलिस्टिक या फिर कोई और तरीके की इमेज भी लिख सकते हो जैसी आप जनरेट करवाना चाहते हो। फिर इसके बाद ये इमेज आपको को पायलट को दे देनी है और उस इमेज से ये एआई टूल आपके लिए चार सिमिलर इमेज बनाकर दे देगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है, फिर कॉर्नर पे रिसाइज का ऑप्शन आता होगा, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर लैंडस्केप को सिलेक्ट कर लेना है और इस इमेज को आपको डाउनलोड कर लेना है। और अब की बार मैंने अपनी इमेज को यहाँ पर इंपोर्ट किया है और सेम प्रॉम्प्ट डालकर अब देखो इस एआई टूल ने मेरी तरह तीन से चार एआई इमेज बनाकर दे दिए हैं। सिंपली आपको उस पर क्लिक करके लैंडस्केप में डाउनलोड कर लेना है। अब दोस्तों एक इमेज से हमने दूसरी इमेज तो बना ली, अब इसको अपनी वीडियो में कैसे करके यूज़ करना है चलिए देखते हैं। तो आपको प्ले स्टोर पर जाना है एंड वहाँ से डाउनलोड करना है बी एन वीडियो एडिटर। इसको इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लो। फिर न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी जो वीडियो है ना उसको यहाँ पर इंपोर्ट कर लो और फ़ोटो वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो को पायलट से हमने सिमिलर इमेजेस बनाए थे ना उसको सिंपली यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है और अपनी स्टोरी लाइन से अकॉर्डिंग उनको अच्छे से मैच कर लेना है। फिर फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद आपको फ़ोटो के स्टार्टिंग पॉइंट पे की फ्रेम ऐड करना है और फ़ोटो के एंडिंग पॉइंट पे एक की फ्रेम ऐड करके इनको हल्का सा जूम कर देना है। अब इन सबको अच्छे से एडजस्ट करने के बाद अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लो और देखो फाइनल वीडियो। चाहे आप फोटोग्राफी करते हो या फिर वीडियोग्राफी करते हो या फिर वीडियो एडिटिंग करते हो ये वाला AI टूल आपके बहुत ही काम आने वाला है। तो इस तरीके से आप एक इमेज से सिमिलर AI इमेज बनाकर अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो, जिसके बाद आपको इमेजेस ढूँढने की ज़रूरत नहीं, आप पेड इमेजेस भी फ्री में यूज़ कर पाओगे और दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा कूल लगती हैं। तो आज के एपिसोड से इन्फॉर्मेशन कैसी लगी मुझे फीडबैक ज़रूर बताएँ और AI फॉर यूट्यूब से मैं ऐसा AI वाला कंटेंट डेली लेकर आता रहता हूँ, तो बने रहिएगा। मिलते हैं कल एक नए AI टूल के साथ।